क्वेश्चन दिया है, रीना के वेतन का 24% सुनीता के वेतन के 38% के बराबर है। बीना का वेतन रीना और सुनीता के कुल वेतन का दो तिहाई है। यदि बीना का वेतन बासठ हजार रुपये है तो सुनीता का वेतन है। बीना का वेतन रीना और सुनीता के कुल वेतन का दो तिहाई है तो बीना का वेतन बराबर हो जाएगा रीना प्लस सुनीता, और इसका दो तिहाई है तो दो बटे तीन का इसमें गुणा कर देंगे। बीना का वेतन दिया है बासठ हजार बराबर दो बटे तीन रीना प्लस सुनीता, दो से भाग दे देंगे बासठ हजार में इकतीस हजार, तो रीना प्लस सुनीता बराबर हो जाएगा तिरानवे हजार। ये हो जाएगी फर्स्ट इक्वेशन। रीना के वेतन का 24% सुनीता के वेतन के 38% के बराबर है। रीना के वेतन का 24% बराबर है सुनीता के वेतन के 38% के। यहाँ से रीना और सुनीता के वेतन का अनुपात निकाल लेंगे। रीना बटे सुनीता बराबर हो जाएगा अड़तीस बटे चौबीस, दो का भाग दे देंगे चौबीस में बारह, दो का भाग दे देंगे अड़तीस में उन्नीस। रीना के वेतन का अनुपात हो जाएगा उन्नीस और सुनीता के वेतन का अनुपात हो जाएगा बारह। सुनीता का वेतन निकालना है, दोनों का कुल वेतन दिया है तिरानवे हजार बटे दोनों अनुपातों का योग, उन्नीस और बारह का योग करेंगे इकतीस, और सुनीता का वेतन निकालना है तो सुनीता के अनुपात से इसमें गुणा कर देंगे। इकतीस का भाग दे देंगे तिरानवे हज़ार में, ये हो जाएगा तीन हज़ार। बारह का गुणा कर देंगे तीन हज़ार में तो सुनीता का वेतन आ जाएगा छत्तीस हज़ार। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा।